नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel home science में, जिसमें आज आप सब देखने वाले हैं बीए प्रथम सेमेस्टर home science और आप सबकी क्लास कौन सी है? आज की क्लास इलेवन है, ठीक? ग्यारहवीं क्लास है आप सभी की। इससे पहले की जो क्लास है, आप सब अटेंड ज़रूर कर लें, ज़रूर से ज़रूर सारी वीडियो देख लें, क्योंकि सारी क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है और आप सबका पेपर भी नज़दीक है। तो बच्चों, आज का सेशन जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल किया है और अधिक से अधिक बच्चे जुड़ा करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें और जो अभी नए जुड़े हैं वो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम का जो मैंने लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जो ज्वाइन करना चाहते हैं, जो pdf चाहते हैं, वहाँ से pdf प्राप्त कर सकते हैं telegram channel से जुड़ के, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं आज का टॉपिक पर। तो आज हमारा प्रश्न है, खमीरीकरण का लाभ बताइए। खमीरीकरण से क्या लाभ होता है? जैसे कि आपको पता है ना, दूध में खमीर होते हैं तभी तो दही बनता है, है ना? दूध में जब खमीर आता है तभी दही बनता है, ठीक। इसके लाभ बताइए। तो आगे देखते हैं, पोषक तत्वों के पोषक मूल्यों में वृद्धि सबसे पहला आता है। जब पोषक तत्व होता है, जो आपका nutrition होता है, उसमें उन तत्वों में पोषक मूल्यों की वृद्धि होती है। जैसे कि देखते हैं, खमीरीकरण द्वारा भोज्य पदार्थों का पोषक मूल्य बढ़ जाता है, ठीक, क्योंकि ये सूक्ष्म जीव खाद्य पदार्थों में विटामिन ए और विटामिन बी टू और विटामिन बी वन का संश्लेषण करते हैं, ठीक। ये सभी विटामिन का संश्लेषण करते हैं, जिसमें क्या होता है, जिससे इन विटामिनों की मात्रा अधिक हो जाती है और इससे क्या होता है, व्यक्ति को बहुत फायदा भी होता है शरीर के रूप में खमीरीकरण के लाभ होते हैं, ठीक। आयरन की पूरी मात्रा शरीर को उपलब्ध हो जाती है और आवश्यक अमीनो अम्ल की उपलब्धता बढ़ जाती है, ठीक। भोज्य पदार्थों का सुपाच्य हो जाना, खमीरीकरण अगर होता है तो भोज्य, वैसे तो अगर आप देखेंगे तो छोटे-छोटे कीड़े होते हैं, खमीर जो होते हैं वो छोटे-छोटे कीड़े होते हैं, कहीं पर आप यूज करते हैं अपने दही में, दही नहीं बनती अगर खमीर ना होते, ठीक। तो खमीरी कृत भोज्य पदार्थ सुपाच्य हो जाता है क्योंकि भोज्य पदार्थ बहुत ही नरम और फूले हुए हो जाते हैं तथा वजन में भी हल्के हो जाते हैं। उड़द के लिए दूध की अपेक्षा दही, इडली और डोसा, अगर आप इडली बनाती हैं तो उसमें खमीर उठाने के लिए क्या डालती हैं, बेकिंग सोडा वगैरह ये सब डालते हैं ना, तो इससे खमीर होते हैं उसमें।
तो फूलता है, ठीक। रुचिकर एवं स्वादिष्ट भोजन जैसे खमीरीकृत भोज्य पदार्थ ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। इसमें इससे क्या होता है, खाद्य पदार्थों के स्वाद की विभिन्नता आ जाती है और भोज्य पदार्थों में अम्लीयता आ जाती है, अम्लीयता बढ़ जाती है, खट्टापन बढ़ जाता है, ठीक। बढ़ने के कारण उसे हल्का खट्टा स्वाद आ जाता है, ठीक। उसके बाद आगे देखते हैं भोजन संरक्षण में सहायक। खमीरीकरण में उत्पन्न अम्ल और अल्कोहल भोजन में प्रवेश करने वाले रोगाणुओं को पनपने नहीं देते, जिससे भोजन देर तक संरक्षित रहता है। उसके बाद यकृत के विभिन्न कार्य बताइए। यकृत के कार्य बच्चों कई हैं। यह शरीर की सबसे बड़ी तथा महत्वपूर्ण ग्रंथि होती है। अगर कहीं प्रश्न बनता है सबसे बड़ी महत्वपूर्ण ग्रंथि कौन सी होती है तो यकृत होता है, ठीक, इसी को लीवर बोलते हैं। यह आमाशय के दाहिनी ओर स्थित होता है और यह शरीर में अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य करती है। इसके कार्य देखते हैं। फर्स्ट आता है यकृत का सर्वप्रमुख कार्य पित्त रस बनाना होता है, ठीक, जिससे कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन को पचाने में सहायता मिलती है। सेकंड आता है यह अतिरिक्त ग्लूकोज को ग्लाइकोजन के रूप में बदलकर अपने में संचित रखता है तथा आवश्यकता अनुसार पुनः ग्लूकोज के रूप में बदलकर शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। उसके बाद सेकंड आता है इसमें हेपेरिन नामक, ये नाम याद रखना, हेपरिन नामक एक रासायनिक पदार्थ होता है। किसमें होता है? यकृत में, ठीक, जो रक्त को तरल बनाए रखता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है यकृत रक्त में एक विशेष प्रोटीन फाइब्रिनोजन का निर्माण करता है जो रक्त स्राव के समय रक्त के थक्के के रूप में जमकर इस रक्त स्राव रोकती है, ठीक। उसके बाद आता है आपका बच्चों वन मिनट, सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ठीक, सारा प्रश्न जरूर से रिवीजन करते रहें, ठीक। यकृत में अभी तक बच्चों लाइक नहीं किए हो तो लाइक कर दो अगर पसंद आ रहा है तो, और जो शेयर नहीं करते हो शेयर भी अवश्य कर दें, ठीक। और जो पहली बार जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यकृत में बनने वाले पित्तरस में सोडियम बाइकार्बोनेट, बाइकार्बोनेट नहीं है, सिर्फ कार्बोनेट है, ठीक, नामक क्षारीय पदार्थ होता है जिसके द्वारा यह पक्वाशय में आए हुए भोजन के अम्लीय प्रभाव को कम करता है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट आता है सिक्स, प्रोटीन के पचे हुए भाग में अमीनो को संचित करता है तथा अमीनो एसिड से बने अमोनिया के को यूरिया तथा यूरिक एसिड से बदलकर शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है। उसके बाद आता है लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण भी करता है और नष्ट भी करता है। उसके बाद ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें भी देख लेते हैं इसी के साथ।
संक्षिप्त टिप्पणी आता है पेपर में। तो लार ग्रंथि क्या है बताइए। लार ग्रंथि लार छोड़ती है जो पाचन क्रिया शुरू करती है, और लार ग्रंथियों के तीन जोड़ों द्वारा निकाला गया लार भोजन में मिक्स होता है। आप भोजन करते हैं तो आपके निकलता है ना मुंह में लार, वही है, ठीक। ये तीन जोड़े हैं। सबलिंगुअल ग्रंथियां जो मुंह के सामने जीभ के नीचे स्थित होती हैं, सबमैक्सिलरी ग्रंथि जो थोड़ी पीछे की ओर स्थित होती हैं, और वहीं सबमैक्सिलरी ग्रंथि जो थोड़ी पीछे की ओर स्थित होती हैं तथा सबलिंगल लिंगुअल के नीचे हैं, तथा पैराटाइड ग्रंथियां वह स्थित वहाँ स्थित होती हैं जहाँ जबड़ा कानों के साथ गर्दन से मिलता है। वास्तव में लार ग्रंथि दो प्रकार की होती है। एक तो पतला पानी जैसा द्रव्य जो भोजन की नरम बनाता है ताकि वह ओसोफेगस से आसानी से गुजर सके। दूसरी लार थोड़ी घनी होती है जो चिकनाई का काम करती है, ठीक। ओसोफेगस की दीवारों को चिकना बनाती है तथा भोजन को एक साथ जोड़कर फूड मास बनाती है, जिसे क्या होता है, बोलस कहते हैं। और लार में पाचक लवण एमिनेज एमिलेज होता है और यह एंजाइम कार्बोहाइड्रेट को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ना शुरू करता है। और स्टार्च को क्या करता है, पॉलीसेकेराइड है, जो स्टार्च जो पॉलीसेकेराइड होता है उसको मल्टोज में बदल दिया जाता है। और वहीं डाइसेक्राइड्स जो होता है, ये सब मैंने पढ़ाया हुआ है, डाइसेक्राइड्स, मल्टोज, पॉलीसेक्राइड्स, ठीक। लार जो डाइसैकराइड है वो लार जीभ और दांतों का फायदा भी करती है। इसके बिना जीभ की स्वाद कोशिकाएं ठीक से काम नहीं कर पाती। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो मुंह और दांतों को जीवाणु मुक्त रखता है। तो I hope आपने बहुत अच्छे से समझा होगा आज का वीडियो, और बहुत सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को मैं लेकर शामिल होती हूँ हर एक सेशन में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय माता रानी।